एनपीएस और ओपीएस में क्या है अंतर? देश भर में पुरानी पेंशन यानी ओपीसी योजना को लेकर लंबे समय से बहस छिड़ी हुई है। देश और बात करें nagpur शहर की भी तो पुरानी पेंशन योजना को वापस से लागू करने के लिए जगह-जगह प्रदर्शन किए जा रहे हैं। दरअसल रिजर्व बैंक ने कुछ राज्यों द्वारा अपनाई जाने वाली पुरानी पेंशन योजना को वापस लेने को लेकर आगाह किया है और कहा है कि यह उनके राजकोष के लिए एक बड़ा जोखिम पैदा कर सकती है। इसके परिणाम स्वरूप गैर वित्तीय देनदारियां बढ़ती चली जाएगी। हाल ही में कई राज्यों में पुरानी पेंशन स्कीम को लागू भी किया गया है, जिनमें छत्तीसगढ़, राजस्थान आदि शामिल है। वहीं कई राज्य सरकारों ने पुरानी पेंशन योजना लागू करने का दावा भी किया है। ऐसे में आपके लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि आखिर पुरानी पेंशन योजना क्या है और इसके तहत केंद्रीय कर्मचारियों को किस तरह के फायदे या नुकसान होंगे। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में इस स्पेशल रिपोर्ट में। पुरानी पेंशन योजना यानी ओल्ड पेंशन स्कीम ओपीएस के तहत सरकार साल 2004 से पहले कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद एक निश्चित पेंशन देती थी। ये पेंशन कर्मचारियों के रिटायरमेंट के समय उनके वेतन पर आधारित होती थी। इस स्कीम में रिटायर हुए कर्मचारी की मौत के बाद उनके परिजनों को भी पेंशन दी जाती थी। हालांकि इस स्कीम को 1 अप्रैल 2004 में बंद करके इसे राष्ट्रीय पेंशन योजना यानी नेशनल पेंशन स्कीम से बदल दिया गया था। पुरानी पेंशन योजना में रिटायरमेंट के समय कर्मचारियों के अंतिम वेतन की आधी राशि पेंशन के स्वरूप में दी जाती थी। पुरानी स्कीम में पेंशन कर्मचारी की आखिरी बेसिक सैलरी और महंगाई के आंकड़ों से तय की जाती थी। पुरानी पेंशन स्कीम में कर्मचारियों के वेतन से पैसा नहीं काटा जाता था। वहीं पुरानी पेंशन योजना में कर्मचारियों को दी जाने वाली पेंशन का भुगतान सरकार के ट्रेजरी के माध्यम से होता था। इसके अतिरिक्त इस पेंशन स्कीम में 20 लाख रुपए तक के ग्रेचुइटी की रकम मिलती थी। रिटायर कर्मचारी की मृत्यु होने पर पेंशन का पैसा उसके परिजनों को दिया जाता था। पुरानी पेंशन स्कीम में हर 6 महीने के बाद कर्मचारियों को डीए दिया जाने का प्रावधान है। इसके अलावा जब जब सरकार वेतन आयोग का गठन करती है तो पेंशन भी रिवाइज की जाती है। वहीं बात की जाए नए पेंशन स्कीम यानी एनपीएस की, तो एनपीएस में कर्मचारियों की सैलरी से 10% तक की कटौती की जाती है, जबकि पुरानी पेंशन योजना में सैलरी से कोई कटौती नहीं की जाती थी।
एक तरफ जहां पुरानी पेंशन योजना में जीपीएफ की सुविधा होती थी, वहीं नई स्कीम में इसकी सुविधा खत्म कर दी गई है। पुरानी पेंशन स्कीम में रिटायर होने के बाद सैलरी की आधी राशि पेंशन के रूप में मिलती थी, जबकि नई पेंशन योजना में आपको कितनी पेंशन मिलेगी इसकी कोई भी गारंटी आपको नहीं दी जाती। देखा जाए तो दोनों में सबसे बड़ा अंतर ये है कि पुरानी पेंशन योजना एक सुरक्षित योजना थी जिसका भुगतान सरकारी खजाने से किया जाता था। अब जो नई पेंशन है उस योजना के तहत शेयर बाजार पर ये योजना आधारित है, जिसमें आपके द्वारा एनपीएस में लगाए गए पैसे को शेयर बाजार में लगाया जाता है, जबकि पुरानी पेंशन योजना में ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं था। अगर बाजार में मंदी रही तो एनपीएस पर मिलने वाला रिटर्न्स कम भी हो सकता है। आज की इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। अन्य खबरें देखने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS।